iqoo z6 44 वाट चार्जर वाले फ़ोन को Reset करना चाहते हैं। क्या आप जानना चाहते हैं कि कैसे iqoo z6 phone को Reset करें, इरेज ऑल डेटा करें? तो आइए इस वीडियो में जानते हैं। So guys, I am FIROZ BADSHAH, you are watching our YouTube channel FIROZ BADSHAH Art. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
आपके सामने यहाँ पर iqoo z6 phone जो कि आपके सामने यहाँ पे दिख रहा है, इस फ़ोन को मैं Reset करके दिखाऊंगा। Reset करने के लिए आपके सामने सेटिंग इस फ़ोन में मिल जाएगा। इस फ़ोन में आपको सर्च बार पे क्लिक करके सेटिंग सर्च कर सकते हैं या आप ढूंढ भी सकते हैं, कोई इशू नहीं, आप कैसे भी ले लेंगे सेटिंग को। चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ सेटिंग पे। सेटिंग लाने के बाद आपके सामने आ जाएगा इस तरह से। आप ऊपर करेंगे, ऊपर करते ही आपके सामने नीचे शो कर रहा होगा सिस्टम, आप यहाँ पर देख लेंगे। आप सिस्टम वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करते हैं तो आपके सामने आ जाता है इस तरह से, जो कि आपके सामने शो कर रहा होगा Reset ऑप्शंस, आप यहाँ पर देख लेंगे। आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करते हैं तो आपके सामने आ जाता है erase all data factory reset, आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप नीचे वाले पे क्लिक करेंगे, erase all data factory reset, आप इस पर टच करेंगे। जैसे टच करते हैं तो आपके सामने आ जाता है कुछ इस तरह से इंटरफेस, जो कि लिखा हुआ है, आप यहाँ पे पढ़ लेंगे। लिखा हुआ है कि यहाँ पर योर गूगल अकाउंट, साथ ही system, app data, settings, download apps, music, photos और अदर यूजर डाटा, यहाँ पर सभी चीज़ें एक बार में हट जाएंगे जब आप एक बार इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करते हैं। तो चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ, आपको भी इस पर क्लिक करना है Reset करने के लिए। जैसे क्लिक करते हैं तो आपके सामने आ जाता है इस तरह से और पूछता है कि आप पासवर्ड डालिए, जो आप पासवर्ड बनाया हुआ है इस फ़ोन का। चलिए मैं डालता हूँ। पासवर्ड बनाने के बाद आप इस एरो पे क्लिक करेंगे, जो कि यहाँ पर तीर एरो है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने आ जाता है इस तरह से और फिर से मांगता है यहाँ पर इरेज ऑल डेटा, जो कि यहाँ पे क्लिक करने को कहता है। आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करते हैं तो आपके सामने आ जाएगा इस तरह से। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि ये फ़ोन इरेज हो रहा है, यानी कि Reset हो रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर थोड़ी देर आप वेट कीजिए और आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि आपके सामने यहाँ पे शो कर रहा है, यहाँ पर स्टार्ट का बटन आ गया है, यानी कि आपका ये फ़ोन Reset हो गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब आप इस पर क्लिक करके आप अपने फ़ोन को स्टार्ट कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह आता है और जिस भी कंट्री में है उस कंट्री को चूज करके नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने आ जाएगा इस तरह से। इसके बाद आपको यहाँ पर यूजर एग्रीमेंट लेना होगा, जो कि यहाँ पर इस तरह कर लेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर इस बॉक्स में टिक लगा देना है। इसके बाद नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करते ही आपके सामने इस प्राइवेसी टर्म्स आ जाता है, आप ऊपर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे सब चीज़ें पढ़ लेंगे। पढ़ने के बाद आप इस बॉक्स में क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करते हैं तो ये टिक लग जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, टिक लग गया। इसके बाद नेक्स्ट करना है।
नेक्स्ट करते ही आपके सामने शो कर है ई वारंटी कार्ड प्राइवेसी टर्म्स, आप इसको पढ़ लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर इस बॉक्स पे क्लिक करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने आ जाता है इस तरह से। फिर इस पर आपको क्लिक कर देना है इस बॉक्स वाले ऑप्शन पे। इसके बाद नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करते ही आपके सामने ये फ़ोन इस तरह हो जाता है। इसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, सेट अप ऑफलाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह आता है। इसके बाद कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह आएगा। इसके बाद नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करते ही आपके सामने आ जाता है इस तरह से, जो कि गूगल का सर्विस होता है। आप ऊपर करके इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। इस पर क्लिक करके। क्लिक करने के बाद आता है इस तरह से, जो कि सेट अनलॉक मेथड आ जाता है। आप यहाँ पर क्या करेंगे, अपनी लॉक स्क्रीन को ले लेंगे, जो कि यहाँ पर स्क्रीन लॉक, फिंगरप्रिंट और फेस है। तो मैं चलिए यहाँ पर फिंगरप्रिंट को चूज करता हूँ, या आप यहाँ पर स्किप भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। चलिए मैं यहाँ पर अभी स्किप कर देता हूँ। ऊपर में स्किप का बटन है, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने आ जाएगा इस तरह से, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करते ही आपके सामने आ जाएगा इस तरह से। आपको यहाँ पर शो कर रहा है जो कि नेविगेशन बार होता है, यहाँ पर शो कर रहा है थ्री बटन चाहिए या आपको यहाँ पर जेस्टर नेविगेशन चाहिए, आप यहाँ पर अपने हिसाब से ले लेंगे। चलिए मैं यहाँ पर इस वाले को ले लेता हूँ, जो कि थ्री बटन होना चाहिए इस फ़ोन में यहाँ पर। चलिए मैं इसको नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करते ही आपके सामने इस तरह हो जाता है, जो कि congratulation your phone is ready. आपको यहाँ पर यूज नाउ पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका फ़ोन यहाँ पर स्टार्ट हो जाता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरह आप जो है अपने फ़ोन को Reset करके चालू भी कर सकते हैं बड़ी आसानी से। तो मैं आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you so much.